एक जमाना था जब लोग मूछों में ताव देते थे और कहते थे कि मैं मूछों की कसम खा के कहता हूं, अगर ये काम नहीं हुआ तो अपनी मूछ कटा लूंगा। लेकिन अब जमाना बदल गया है, ना मूछें रही हैं ना वो मर्दों वाली बात रही है। तो ऐसे में लोगों के सर पर बाल होते हैं तो वो बालों की ही कसम खा लेते हैं और कहते हैं कि अगर यह काम नहीं हुआ तो सर के बाल मुंडवा लूंगा। कुछ ऐसा ही किया है भाजपा के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने। गौरव भाटिया वह प्रवक्ता है जो अपनी तेज तर्रार शैली के लिए जाने जाते हैं। गौरव भाटिया ने जब maharashtra के चुनाव हो रहे थे तो उसी दौरान चुनाव परिणाम आने से पहले आकलन किया और कहा कि maharashtra में भाजपा और शिवसेना की सरकार बनेगी, हर हालत में बनेगी और कोई नहीं है टक्कर में, वहां सिर्फ bjp और शिवसेना है और उन्हीं की सरकार बनेगी। अगर सरकार नहीं बनी तो मैं सर के बाल मुंडवा लूंगा। आज सरकार नहीं बनी है और करीब एक पखवाड़ा हो गया है सरकार के परिणाम, चुनाव परिणाम घोषित हुए हैं, लेकिन अभी तक भी गौरव भाटिया जी ने अपने सर के बाल नहीं मुंडवाए हैं। लोग सोच रहे हैं कि शायद वो अभी तिरुवनंतपुरम में अपने बाल कहीं कटवाएंगे, या एक हमारे यहाँ delhi में कालका जी होती है, जब वहां पे क-, बाल कटवाते हैं बच्चों के तो वहां जाके कटवाते हैं। लेकिन ये तो लोग, ये काफी बड़े प्रवक्ता हैं, तो अभी भी लोग असमंजस की स्थिति में हैं कि आखिर गौरव भाटिया के बाल कब कटेंगे, कब वो गंजे होंगे और कब उनको लोग टकला देखेंगे, क्योंकि उनकी भविष्यवाणी फेल साबित हो गई है। आइए दि संडे पोस्ट अब आपको अतीत में ले चलता है। वह वीडियो आपको दिखाते हैं जो पूर्व में वायरल हुआ था, जिसमें गौरव भाटिया जी आज तक की डिबेट में अंजना ओम कश्यप से बात कर रहे थे और दावा कर रहे थे कि वह अपने बालों से सबसे ज्यादा प्यार करते हैं और अगर maharashtra में भाजपा और शिवसेना की सरकार नहीं बनी तो वह इन प्यारे प्यारे बालों को कटवा लेंगे। आइए देखते हैं।
कोई नहीं है हमारे टक्कर में और दोबारा सरकार बनेगी भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना की, पहले से ज्यादा सीटों से। और अगर ना बने, मुझे अपनी ये जो बाल है इनसे बड़ा प्यार है, मैं कटवा दूंगा। मैं आपसे वचन देता हूं, दोबारा सरकार बनेगी भारतीय जनता पार्टी।
गौरव भाटिया, इसके पहले आपने एक वीडियो देखा जिसमें उन्होंने अपने मुंडन की बात कर रहे हैं। हम आपको दूसरा एक वीडियो बताने जा रहे हैं जिसमें एक न्यूज़ चैनल पे हाथापाई और कैसे सपा के ही एक प्रवक्ता से भिड़ गए थे। चलिए उनसे पहले हम आपको कुछ उनके बारे में बता दें। समाजवादी पार्टी से ही आए हुए हैं गौरव भाटिया। यह 5 फरवरी 2017 को उन्होंने समाजवादी पार्टी को छोड़ दिया था और 2 अप्रैल 2017 में उन्होंने BJP ज्वाइन किया था। इससे ठीक ये उन्होंने सपा पार्टी election के विधानसभा election जो वहाँ पे यूपी में होने वाला था उसके ठीक पहले उन्होंने अपना इस्तीफा दिया था। इसके बाद उन्होंने अपना BJP ज्वाइन करके तो BJP उन्होंने BJP की तरफ से उन्हें spokperson as a spokperson उन्हें न्यूज़ चैनल पे बुलाया जाता है। इससे पहले उन्होंने सपा में जब थे तो उन्हें उनके स्वर्गीय पिता जो राज्यसभा सांसद थे स्वर्गीय वीरेंद्र भाटिया के बेटे हैं और इन्होंने वकालत की है। इन्होंने अपने सुप्रीम कोर्ट में वकालत भी करते हैं। ये मुलायम सिंह के बहुत करीबी माने जाते हैं। चलिए हम बात करते हैं दूसरे वीडियो के बारे में। दूसरे वीडियो में हम बता रहे हैं वो कैसे एक न्यूज़ चैनल पे भिड़ गए। एक न्यूज़ चैनल पे उन्हें बुलाया गया था as a BJP spokesperson. वहाँ पे एक एसपी समाजवादी पार्टी के ही spokperson अनुराग भदौरिया के, के साथ भिड़ गए थे। डिबेट में ही डिबेट में च, चलते चलते वो उनके उन्हीं के बीच में कुछ आपसी बात के बीच को बीच लेकर उनके बीच में तनाव बढ़ते बढ़ते उनका आपस में हाथापाई पे उतर आए थे। उन्होंने गौरव भाटिया ने तब उन्होंने 100 नंबर पे डायल करके पुलिस को बुलाया था और अनुराग भदौरिया के ऊपर अरेस्ट हुआ था, अरेस्ट हुए थे। उनके ऊपर उस समय जो अनुराग भदौरिया है उनके ऊपर धारा 323, 552 और 506 के तहत गिरफ्तार किया गया था। आइए हम उस वीडियो को दिखाते हैं आपको।
आ जाओ।
आ जाओ भाई, क्या होता है? आ जाओ भाई, क्या होता है भाई? आ जाओ भाई, क्या होता है? आ जाओ भाई। अरे, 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 अरे।